Dear Students, Good morning, Class A. Dear Students, Last Lecture में हमने 6 लेसन का आपको सार दिया था. आपने सार को अच्छी तरह पढ़ लिया होगा और उससे आपको इस लेसन के बारे में पता लग गया होगा. सबसे पहले आपने लिखना है पार्ट नमबर 6 नील गगन का नीलू और उसके पंजाबी की हिंदी आपने राइट करनी है. खिडोने, खिलोने, प्रिख्या, प्रिख्या, विशा, विश्य, जिद, बालहट, बचपन, बाल्यका, सलाह, प्रामर्ष, मजबूत, उक्ता, हद, सीमा. उसके बाद आप शब्दार्थ करेंगे. ग्यादिये, लक्षय, बालहट, बच्चे की जित, अनुमान लगाया हुआ सक्षम समग. उसके बाद आपने हैडिंग डालनी है, इन प्रश्णों के उप्तर एक या दो वाक्यों में देखें. कोशन नमबर वन, नीलू का पूरा नाम क्या था? अनील शर्मा. सेक्टिंग कोशन, बच्चपन से ही उसकी रूची फलाई में क्यों हो गई? उसके पिता वायू सेना में सारजेंट थे वैगंड़ो अकाष में उरते जहाजों को देखता रहता था इसलिए बच्चपन से ही उसकी रूची फलाई में हो गई. Question number 3 उरते हुए वायवान को देखर वैं मन ही मन क्या सोचता है Answer वैं मन ही मन सोचता है कि मैं अभी बड़ा होकर विमान उडाएंगा और देश का नाम उचा कर लिगा Next question है उसने पाइलेट का प्रशिक्षन कहां से दिया Answer है विदर से Next question उसने किन किन शेत्रों में देश की सेवा की Answer है बाड सीमा सुरक्षा वायवान प्रशिक्षन रैमन पाइलेट के शेत्रों में देश की सेवा की Next question है उसे किस परकार के कार्यों में रूची थी Answer है उसे चुनोतिपूर कार्यों करने में रूची थी Next question is 12 Nov 2000 को भारते क्शिमी सीमा पर पाकिस्तानी मचेवारों की किश्तिय'ा देखे Next question is, पाकिस्तानी मचेवारों ने किसी अपना निशाना बनाया आंसर है है हैलिकॉप्टर को अपना निशाना मुना है नेक्स वोशन है 26 मंबर यानि कि 26 मंबर 2009-2009 ऐसी ही गुषपेट की स्थान पर हुई आपने राइट करना है मुंबाई में आपने इस सभी गुषण पंजाबी की हिपनी शर्दार तो यह सभी गुषण के अमर्लोग पर राइट करने हैं धन्याइब